देश में कोरोणा के बढ़ते खत्रे को देखते हुए प्रधानमंत्री नरेंदर मोदी ने आज एक बार फिर जनता से बात की बात करते हुए प्रधानमंत्री नरेंदर मोदी ने कहा कि देश गंभीर संकट से गुजर रहा है इसी के चलते 21 दिन का लॉकडाउन संपुर्ण देश में लागू किया जा रहा है ये लॉकडाउन पूरे देश के लिए है और अपने उद्बोधन में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि मेरी नागरिकों से अपील है कि वो इस लॉकडाउन में साथ दे और अपने घरों से बाहर ना निकले जो जहां है वही रहे कोरोना का मतलब है कोई रोड पर ना निकले सभी इसका पालन करें कोरोना से निपटने के लिए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने 15,000 करोड का प्रावधान भी किया है जिसके चलते नागरिकों की सिरक्षा के लिए काम किया जाएगा इसके पहले भी जब प्रधानमंत्री मोदी ने देश की जनता से कर्फ्यू की अपील की थी तब उनके चहरे पर चिंता के भाव कम नज़रा रहे थे लेकिन इस बार जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अगले 21 दिन तक लॉकडाउन की घोशना की तब उनके चहरे पर जादा चिंता देखी जा रही थी प्रधानमंत्री मोदी ने आज रात 12 बचे से लगा कर 15 अप्रेल तक संपून देश में लॉकडाउन जारी कर दिया है इस लॉकडाउन का मतलब एक तरह से कर्फ्यू ही है अब यह हम नागरिकों का करतावी है कि हमें इस लॉकडाउन का पालन करना है और अपने घरों से बाहर नहीं निकलना है क्योंकि हम घरों में रहेंगे तब ही स्वस्त रहेंगे subscribe our channel and press the bell icon for more updates